सो हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब? सो नेक्स्ट हमारा सेशन जो कि पार्ट टू है medieval history का, और इसमें ऑलमोस्ट सब कुछ कवर हुआ है। medieval history बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है और ये सेकंड पार्ट है इस वीडियो का। फर्स्ट पार्ट कल अपलोड हो चुका है चैनल पे, तो आप लोग उसको अगर आपने वो नहीं देखा तो पहले आप वो चेकआउट कर लें। उसमें दिल्ली सल्तनत और उससे पहले का थोड़ा सा बैकग्राउंड है medieval history का। सो medieval history में यही सब है। सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो ये दो चीज़ें हैं, दो ही दो एम्पायर हैं, दिल्ली सल्तनत एंड मुगल एम्पायर। दिल्ली सल्तनत हम कल कंप्लीट कर चुके हैं, तो आज हम मुगल एम्पायर कंप्लीट करेंगे। ज़्यादातर क्वेश्चन इन्हीं दो सेक्शन से मिलते हैं, दिल्ली सल्तनत और मुगल एम्पायर से। तो देखते हैं अपना आज के सेशन में क्या क्या सब है। तो स्टार्ट करते हैं अपना आज का सेशन। सो, सबसे पहले है मुगल एम्पायर का पूरा टाइमलाइन देख लेते हैं, जिससे हमें थोड़ा सा समझ आ जाए। और एक चीज़ और कि आप लोग इस पूरी वीडियो को कंप्लीट देखना, एक तो आ, सिर्फ नोट्स नोट्स तो आप यहाँ से बना ही सकते हैं, और इस नोट्स की मैं पीडीएफ भी आपको दे दूंगा। आप लोग टेलीग्राम चैनल से इसको डाउनलोड कर सकते हैं और इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप वहाँ से जाके पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसलिए, और नोट्स अगर आप हैंड रिटन बनाएं तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा, उससे आपको चीज़ें साथ के साथ लर्न हो जाएंगी। तो आप पहले तो कंप्लीट वीडियो देखना, क्योंकि इसमें मैंने नोट्स के अलावा, क्योंकि ये मेरे पर्सनल नोट्स हैं तो हो सकता है कुछ चीज़ें आपको समझना है कि क्या लिखा हुआ है, तो इसलिए मैंने जो कंप्लीट एक्सप्लेनेशन दिया आप उसको भी ज़रूर सुनना, ताकि आपको समझ आ जाए और एक ही बार में आपको चीज़ें देखते ही देखते लर्न हो जाए, राइट। सो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना सेशन। सबसे पहले मुगल एम्पायर का एक टाइमलाइन देख लेते हैं। तो 1526, क्योंकि आपको पता है कि 1526 में क्या हुआ था, फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत। उसमें क्या हुआ था, आ, दो किस किस के बीच में बैटल हुआ था, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में। इब्राहिम लोदी हार गया था, उसके बाद बाबर जीत गया था। तो बाबर ने फिर इसको फाउंड किया किसको, मुगल एम्पायर को। सो 1526 में इसने स्टार्ट किया और ये 1540 तक रहा मुगल एम्पायर का ये टाइमलाइन। उसके बाद फिर ये दोबारा आया मुगल एम्पायर, यानी दोबारा से सेटअप हुआ 1555 से, फिर लास्ट 1857 तक ही गया। अब ये जो 15 इयर्स का आपको गैप दिख रहा है इसके बीच में, इसके बीच में क्या हुआ था तो वो हम जानेंगे आज के इस लेक्चर में, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना आज का सेशन। फर्स्ट हमारा कौन सा आया, कौन से ये सारे मुगल एम्परर्स हैं, इसको हमने लर्न भी किया था क्योंकि ये लर्न करने भी आपको इंपॉर्टेंट है और इसको एकदम सीरीज में आपको लर्न करना है, क्योंकि यही सीरीज आपके क्वेश्चन में, आपका ये जो क्वेश्चन बनता है सीरीज से, ये आपके एग्जाम में पूछा गया था लास्ट ईयर। सो इसको हमने कैसे याद किया था, भज सा, ठीक है, भज सा से हमने इसको याद किया था, यानी बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां एंड औरंगजेब। तो भज सा से हमने इसको ऐसे याद किया था, तो ऐसे ही आपको याद रखना है इसको। उसके बाद जो इनके टाइम पीरियड है, जैसे हमने कल दिल्ली सल्तनत में टाइम पीरियड याद किए थे ना सबके, तो इनके टाइम पीरियड लर्न करना इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट अगर आपको ये टाइम पीरियड लर्न होते हैं तो आपको ऑप्शन एलिमिनेट करने में बहुत ईजी हो जाती है। अगर आपको किसी क्वेश्चन में आप अटकते हैं तो आपको ऑप्शन एलिमिनेशन से जा सकते हैं, और वो आपको तभी कर पाएंगे आप जब आपको इनकी टाइमलाइन लर्न होगी, राइट। और इतना मुश्किल नहीं है, बहुत ईजी है, इनकी टाइमलाइन भी जब पढ़ेंगे तो आसानी से लर्न हो जाती है।
सबसे फर्स्ट हमारा रूलर कौन सा है? बाबर है। तो जानते हैं थोड़ा सा बाबर के बारे में, और जितनी भी इसकी इंपॉर्टेंट चीज़ें इसने आर्किटेक्चर में जो कुछ भी इसने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इसके रेंज से हमें मिलता है वो हमने नोट डाउन कर रखा है ऑलरेडी। सो देखते हैं फर्स्ट एम्परर जो कि मुगल एम्पायर का था, तो ये थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड है कि फाउंडर ऑफ मुगल एम्पायर कौन है, तो it was Babur. और ये कब फाउंड हुआ था, तो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत के बाद, जिसमें कि 1526 में बैटल हुआ था फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत, और बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था। इब्राहिम लोदी इसमें हार गया था और बाबर जीत गया था। फिर बाबर ने क्या फाउंड किया, मुगल एम्पायर, राइट। अब बाबर है कौन पहली बात तो जैसे हमने देखा था कि दिल्ली सल्तनत जब सेटअप हुआ था तो कुतुबुद्दीन ऐबक आया था, राइट। अब ये कुतुबुद्दीन ऐबक था कौन और कहाँ से आया था, तो ये जानना भी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट था। कुतुबुद्दीन ऐबक कहाँ से आया था, तो वो टर्की से आया था, राइट। तो ये जो दिल्ली सल्तनत है बेसिकली ये टर्की और आपके उस साइड की है, टर्की प्लस अरब्स इसमें आए थे, है ना। और ये जो मुगल एम्पायर है ये कहाँ से है, तो ये आपका आएगा, यहाँ पे लिख लेते हैं, मुगल एम्पायर जो है ये दो, इसमें भी दो तरीके के लोग आए हैं, तो इसमें एक तो आए हैं मंगोल्स और दूसरे जो हैं वो हैं अफगान्स, ठीक है। तो मंगोल और अफगान का जो मिक्सचर है वो हमें देखने को मिलता है मुगल एम्पायर में, एंड टर्की और अरब का जो मिक्सचर है वो हमें देखने को मिलता है किसमें, दिल्ली सल्तनत में, राइट। अब जो बाबर है वो कहाँ से था, वो मंगोल्स की साइड से था। ये डिसेंडेंट था तिमूर का और चंगेज़ खान का, ठीक है। तो चलते हैं आगे। फाइनली अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं मुगल एम्पायर, जिसमें कि फर्स्ट जो रूलर है वो कौन है, बाबर। बाबर का रेन है 1526 से 1530, यानी सिर्फ चार साल के लिए आया था। चार साल के लिए इसने सिर्फ रूल किया था। और ये कौन है, ये फाउंडर है मुगल एम्पायर का। ये क्वेश्चन आपको याद होगा, हमने पीवाईक्यू में डिस्कस किया था। The first one to use artillery and gun powder in India. तो इसने जो बैटल हुए थे इसके पानीपत वाले, उसमें इसने यूज की थी कौन सी, आर्टिलरी। आर्टिलरी मैंने आपको कल समझाया था, एक टाइप की एक गन होती है, और दूसरा गन पाउडर यूज करने वाला कौन था, तो वो बाबर था इंडिया में। ये क्वेश्चन अभी सी एच एस एल में आया है, तुज़ुक बाबरी कौन सी लैंग्वेज में लिखी हुई है, इस तरीके से क्वेश्चन था ये, और ये सी एच एस एल 2020 में आया है। तो आप देख सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट है और हम कितनी इंपॉर्टेंट चीज़ें हम लोग डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पे, राइट। सो ऑटोबायोग्राफी लिखी है बाबर ने अपनी, उसका नाम क्या था, तुजुक बाबरी। तो तुजुक बाबरी बाबर की क्या है, ऑटोबायोग्राफी है, यानी इसने खुद लिखी थी। और उसके बाद ये कौन सी लैंग्वेज में लिखी है, तो ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा गया था सी एच एस एल में। तो तुजुक बाबरी लिखी हुई थी टर्की में, राइट, तुर्की में इसने लिखी थी तुजुक बाबरी। उसको फिर लेकिन ट्रांसलेट किया था कुछ लोगों ने, तो फर्स्ट ट्रांसलेशन उसका हुआ था पर्शियन लैंग्वेज में और सेकंड ट्रांसलेशन उसका हुआ था इंग्लिश लैंग्वेज में। सो पर्शियन में जब ट्रांसलेट हुआ था तो उसका फिर नाम पड़ा तुजुक बाबरी का बाबरनामा, और जो कि किसने इसको ट्रांसलेट किया था, तो अब्दुल रहीम खाने खाना ने इसको ट्रांसलेट किया था।
और यही इसी पर्सन का नाम अभी हम अकबर के टाइम में भी देखेंगे, राइट। सो ये इसने अकबर के टाइम में भी सर्व किया है अब्दुल रहीम खान खाना ने। सो, इतना आपको क्लियर है कि तुजुक बाबरी कौन सी लैंग्वेज में लिखी हुई है, तुर्की में लिखी हुई है, राइट। उसके बाद पर्शियन में इसको ट्रांसलेट कराया गया, जिसका नाम फिर पड़ गया बाबरनामा, टर्क पर्शियन में लिखने के बाद। और ये पर्शियन में ट्रांसलेट किसने करा, अब्दुल रहीम खान खाना ने इसको ट्रांसलेट किया पर्शियन में। नेक्स्ट इसको इंग्लिश में ट्रांस, ट्रांसलेट किसने किया, सो मैडम बेवरेज ने इसको इंग्लिश में ट्रांस, ट्रांसलेट किया, राइट। अब हम देखेंगे आर्किटेक्चर से, यानी बाबर के टाइम में बाबर ने कौन सी चीज़ें, कौन सी मॉस्क इसने बनवाई हैं। तो मेजरली इसने दो मॉस्क बनवाई हैं, काबुली बाग जो कि पानीपत में है और संभल रोहिलखंड, राइट। ये दो मॉस्क इसने बनवाई थी। और एक इसकी मॉस्क तो काफ़ी फेमस है जो कि बाबरी मस्जिद के नाम से जानी जाती थी कुछ टाइम पहले तक, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब बाबर के चार बैटल्स हुए हैं और ये चारों ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछे जाते हैं। So first battle of Panipat, इसको हम काफ़ी बार पढ़ चुके हैं, तो I hope ये तो आपको याद हो ही गया होगा। फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत 1526 में हुआ था, बाबर वर्सेस इब्राहिम लोदी, इब्राहिम लोदी इसमें हारा था। नेक्स्ट बैटल होता है बैटल ऑफ खानवा 1527 में, यानी चार साल तक ये रहा है और चारों साल ही इसने कुछ ना कुछ बैटल्स लड़े हैं। तो फर्स्ट बैटल इसने लड़ा है first battle of Panipat, second battle इसका था बैटल ऑफ खानवा 1527 में, और थर्ड बैटल था इसका बैटल ऑफ चंदेरी 1528 में। देन बैटल ऑफ घाघरा इसने लड़ा है 1529 में। तो आपको ये भी नाम याद रखना है कि इसने किसके साथ लड़ा है। तो अब देखो बैटल ऑफ खानवा, खानवा में क्या आ रहा है, आ कुछ आ टाइप का साउंड आ रहा है ना, तो खानवा को हम याद करेंगे राणा सांगा। बैटल ऑफ खानवा 1527 राणा सांगा के साथ। देन आता है बैटल ऑफ चंदेरी, चंदेरी इसमें एरिया आ रहा है तो इसमें मेदिनी राय, ठीक है, आर वाला साउंड आ रहा है तो इसमें मेदिनी राय से हम ऐसे लर्न कर लेंगे इसको। देन आ रहा है अपना घाघरा, तो बाबर और मोहम्मद लोदी के बीच में। अच्छा ये जो है ये इब्राहिम लोदी वाला लोदी नहीं है, मतलब ये उन्हीं की फैमिली से है, ये बेसिकली लोदी के आ, आ, इसके अंकल हैं, ये ये इसके अंकल थे किसके, इब्राहिम लोदी के, ठीक है, तो उनके साथ भी इसका बैटल हुआ था। तो इसको लर्न करने का एक छोटा सा ट्रिक है, आप सबको आई होप पता भी होगा कि सबसे पहले क्या किया, पानी पिया, देन खाना खाया, उसके बाद चांद देखा, देन घर गया और सो गया। सो गया से हम इसको याद करेंगे कि इसकी डेथ हो गई थी और इसका टॉम कब बना, 1530 में, ठीक है, यानी कि 26 में इसने पानी पिया जो कि क्या था बैटल ऑफ पानीपत, 27 में इसने खाना खाया जो कि क्या था बैटल ऑफ खानवा, किसके साथ, राणा सांगा के साथ। फिर 28 में इसने क्या देखा, चांद देखा, तो बैटल ऑफ चंदेरी किसके साथ, मेदिनी राय के साथ। देन फाइनल इसका बैटल था 29 में, कौन सा, बैटल ऑफ घाघरा, किसके साथ, मोहम्मद लोदी के साथ। फाइनली फिर ये सो गया, यानी कि इसकी डेथ हो गई किसमें, 1530 में, राइट। और इसका टॉम कहाँ पे है, काबुल में।
और ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका टॉम जो था वो आगरा से ट्रांसफ़र कराया गया था, यानी कि पहले जब इसकी डेथ हुई तो इसका टॉम कहाँ पे बनाया गया, आगरा में। लेकिन क्योंकि बाबर कहाँ से था, काबुल से था, लाहौर से, तो इसलिए इसका ये चाहता था कि मेरा जो टॉम बने वो बाबर बाबर का जो गार्डन है वहीं पे इसका टॉम बने, तो इसलिए इसके जो गार्डन है वहाँ पे काबुल में वहीं पे इसका टॉम बना हुआ है, इसको ट्रांसफ़र करवाया गया था, राइट। नेक्स्ट रूलर पे चलते हैं। तो नेक्स्ट रूलर हमारा आता है हुमायूं, और ये थोड़ा सा मिस्टीरियस रूलर है, इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। हुमायूं का टाइम पीरियड दो टाइम पीरियड में डिवाइड हुआ है। <clears throat> पहले ही इसने रूल किया है लगभग दस साल तक, फिर ये सिर्फ एक साल के लिए आया और मर गया। सो, इसने दो बैटल्स लड़े हैं किसके साथ, शेरशाह सूरी के साथ। अब ये शेरशाह सूरी कौन है तो ये जानेंगे हम थोड़ी देर में अपनी नेक्स्ट स्लाइड में, राइट। तो उसने दो बैटल्स लड़े हैं शेरशाह सूरी के साथ, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो फर्स्ट बैटल ऑफ इसने कौन सा लड़ा है, battle of Chausa, and second इसने बैटल लड़ा है बैटल ऑफ कन्नौज या फिर बैटल ऑफ बिलग्राम इसको बोलते हैं। सो बैटल ऑफ चौसा इसने लड़ा है थर्टी नाइन में, and then battle of Kannauj या फिर बिलग्राम का इसने बैटल लड़ा है फिफ्टीन फोर्टी में, राइट। ये दोनों ही बैटल इसने किसके साथ लड़े, शेरशाह सूरी के साथ। नेक्स्ट आता है कि इसने इसकी एक क्या है, बायोग्राफी भी है। तो ये ऑटोबायोग्राफी नहीं है, ये इसकी बायोग्राफी है। तो ये क्या है, हुमायूं नामा, और इसके बायोग्राफी लिखी किसने है, सो इस ये लिखी है गुलबदन बेगम ने, जो कि कौन थी, ये हुमायूं के सिस्टर थी, राइट। सो ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपसे इस तरीके से पूछा जाएगा कि हुमायूं नामा किसने लिखी है, राइट। तो आपको ऑप्शन मार्क करना है गुलबदन बेगम, जो कि क्या है, हुमायूं के सिस्टर। इसकी सेकंड कैपिटल थी जो इसने बनाई थी वो कहाँ पे थी, बिल्ड इसने करी थी दीन पनाह, जो कि दिल्ली में थी, राइट। दीन पनाह काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अभी आगे एक पॉइंट और देखेंगे हम दीन पनाह से ही। ये रहा नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि he died while climbing the stairs of Din Panah, right. अब ये लोग कैसे कैसे मरते थे, एक पोलो खेलते हुए मरा था कुतुबुद्दीन ऐबक, है ना, वो पोलो खेलते खेलते घोड़े से गिर गया था तो वो मर गया था। उसके बाद ये सीढ़ी चढ़ते चढ़ते गिर गया तो उससे ये मर गया। तो ठीक है, तो ये इसने अपनी सेकंड कैपिटल बनाई थी कहाँ पे, दीन पनाह में। दीन पनाह इसकी सेकंड कैपिटल थी जो कि कहाँ पे थी, दिल्ली में, राइट। और उसके बाद ये हो गया पॉइंट। उसके बाद इसका टॉम कहाँ पे बना है, तो इसका दिल्ली में इसका टॉम बना है। तो हुमायूं टॉम तो काफ़ी फेमस है, कौन से एरिया में, निजामुद्दीन एरिया में आपने देखा होगा अगर आपने विजिट किया होगा तो। तो दिल्ली के निजामुद्दीन एरिया में इसका टॉम बना हुआ है, राइट। और ठीक है, इसका टॉम किसने बनवाया है, तो वो हाजी बेगम ने, जो कि इसकी कौन थी, वाइफ थी। और ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ये हमने अपने पीवाईक्यू में भी डिस्कस किया था कि इसको डिजाइन किसने किया था, जो हुमायूं का टॉम है उसको डिजाइन किसने किया था, तो उसको डिजाइन किया था मिर्जा ग्यास ने, जो कि एक पर्शियन आर्किटेक्ट है, राइट। मिर्जा ग्यास ने हुमायूं टॉम को डिजाइन किया था, जो कि क्या है, एक पर्शियन आर्किटेक्ट है।
अब दो तीन चीज़ें पॉइंट थे बस यहाँ पे जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक तो ये बैटल्स हो गए इसके, उसके बाद हुमायूं नामा जो कि इसकी क्या है बायोग्राफी है, लिखी है किसने है, गुलबदन बेगम ने। और इसका टॉम किसने बनवाया है, हाजी बेगम ने, जो कि डिज़ाइन किसने किया है, मिर्जा गयास ने किया है। और सेकंड कैपिटल इसकी कौन सी थी, दीन पनाह। ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है, इसको लर्न करना अच्छे से। नेक्स्ट चलते हैं अपने नेक्स्ट रूलर पे। सो, अब ये स्टार्ट होती है कौन सी, सूर एम्पायर। सूर एम्पायर किसने स्टैब्लिश करी थी, शेरशाह सूरी ने स्टैब्लिश करी थी। और शेरशाह सूरी कौन था, कहाँ से आया था? तो अभी हमने देखा था लास्ट स्लाइड में कि शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच में दो बैटल्स हुए थे। एक हुआ था 1539 में जो कि बैटल ऑफ चौसा था, और एक था 1540 में जो कि बैटल ऑफ बिलग्राम या फिर बैटल ऑफ कन्नौज था, राइट। सो अब इन इन पंद्रह सालों में क्या हुआ था कि इन दो बैटल्स में ना हुमायूं को बहुत बुरी तरीके से हराया था किसने, शेरशाह सूरी ने। उसके बाद इन पंद्रह सालों के लिए हुमायूं बाहर चला गया था, एग्जाइल पे चला गया था, आप कह सकते हैं कि वनवास के लिए चला गया था कौन, हुमायूं, इन पंद्रह सालों के लिए। फिर हुआ क्या कि पंद्रह साल जब पूरे हुए तो यानी कि 1555 में जब आ, इसकी डेथ हुई शेरशाह सूरी की, उसके बाद फिर हुमायूं वापस आया था इंडिया और उसने फिर री-एस्टैब्लिश किया था किसको, मुगल एम्पायर को, राइट। सो देखते हैं अब आगे। तो ये सेकंड अफगान डायनेस्टी है। तो जैसे कि हमने बात करी थी कि मुगल एम्पायर में दो किस किस का मिक्सचर होगा, तो वो एक तो अफगान्स का मिक्सचर होगा और दूसरा मंगोल्स का मिक्सचर होगा, राइट। सो ये सेकंड अफगान डायनेस्टी है। तो क्या कोई बता सकता है कि फर्स्ट अफगान डायनेस्टी कौन सी थी? सो फर्स्ट अफगान डायनेस्टी हमारी कौन सी थी? तो हमने दिल्ली सल्तनत में डिस्कस किया था लोधीज को, है ना। तो लोधीज क्या थे, ये ये भी अफगान से आए थे। तो यानी कि फर्स्ट अफगान डायनेस्टी कौन सी थी, लोधीज की थी, राइट। उसके बाद ये ये क्या है, ये सन है किसका, हसन खान का, जो कि एक जागीरदार है, आप कह सकते हैं कि लैंडलॉर्ड कहा जाता है इनको, राइट। तो ये जागीरदार था किसका, सासाराम का। सासाराम क्या है, एक जगह का नाम है जो कि कहाँ पे है, बिहार में है, राइट। उसके बाद दो बैटल्स लड़े थे इसने हुमायूं के साथ, कौन से, battle of Chausa 1539 and battle of Bilgram 1540, right. उसने इशू किया था कौन सा कॉइन, रुपया। रुपया जो हम आज के डेट में यूज कर रहे हैं currently what we are using, तो वो किसका टर्म, ये टर्म कॉइन किसने किया था और ये कॉइन स्टार्ट किसने करे थे, तो वो शेरशाह सूरी ने स्टार्ट करे थे, कौन सा, रुपया, राइट। उसके बाद इसने ये भी हमने पीवाईक्यू में डिस्कस किया हुआ है कि इसने ग्रैंड ट्रंक रोड बिल्ड करवाया था, जिसको सड़क आजम के नाम से भी जाना जाता है, और भी काफ़ी सारे नेम्स हैं, आप लोग सब याद कर सकते हैं, हमने ऑलरेडी पीवाईक्यू में डिस्कस किया हुआ है इसको। और उसके बाद ये कहाँ से कहाँ तक था, तो ये ईस्ट बांग्ला ईस्ट बंगाल यानी कि बांग्लादेश से लेकर कहाँ तक था, ये लाहौर तक जा रहा था। और बीच में आगरा भी, दिल्ली, आगरा, पानीपत, इन सब चीज़ों को, इन सब जगह को इंपॉर्टेंट प्लेसेस को ही कनेक्ट करता था, दिल्ली, आगरा, राइट, इन सब जगह को कनेक्ट करता था। उसके बाद इसने पुराना किला बिल्ड करवाया है कहाँ पे, दिल्ली में, राइट। तो ये वही प्लेस माना जाता है जहाँ पे पांडवों की कैपिटल हुआ करते थे, इंद्रप्रस्थ। तो लगभग इसी के आसपास इनका पैलेस हुआ करता था पांडवास का, तो ये ऐसा माना जाता है। उसके बाद he known he was known for his administrative reforms. ये हमने पीवाईक्यू में डिस्कस किया था कि ऐसा कौन सा रूलर है जो कि अपने एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स के लिए जाना जाता है। तो वो कौन सा रूलर था? तो वो था कौन? Sher Shah Suri. So administrative reforms and land revenue policy को लेकर ये जाना जाता था। एंड लास्ट इसका जो टॉम है वो कहाँ पे बना हुआ है? सासाराम, यानी कि बिहार में इसका टॉम बना हुआ है, जो कि इसका होम टाउन भी था, राइट। क्लियर है इतना बात? तो इसके डेथ के बाद यानी कि 1555 में, अच्छा अब इसका जो वो है टॉम है, ठीक है, वो 1555 में बना होगा, है ना। तो यानी कि इसकी डेथ के बाद क्या हुआ था कि जब इसकी डेथ हुई तो हुमायूं को पता चल गया था कि हाँ इसकी डेथ हो गई है, और उसके बाद इसके बेटे वगैरह रूल करने लगे थे, राइट। सो जब इसके बेटे वगैरह रूल करने लगे थे तो था क्या कि वो लोग इतने कॉम्पिटेंट नहीं थे। तो जब इसके बेटे वगैरह आए तो उनको फाइनली किसने हराया था? हुमायूं ने हराया था। तो जब इसके जब यानी कि 1555 में जब इसकी डेथ हो गई थी, किसकी? शेरशाह सूरी की, तो इसके जो बेटे थे वो रूल करने लगे। लेकिन उसी टाइम पे हुमायूं को ये बात पता चल गई थी और हुमायूं वापस इंडिया आया और उन्होंने इनके बेटों को हराया, यानी जो शेरशाह सूरी था उसके बेटों को हराया और फाइनली इसने दोबारा से इस्टेब्लिश क्या किया मुगल एम्पायर को, ठीक है। तो ये काम इसने थोड़ा सा ठीक किया, वरना फिर हम क्या पढ़ रहे होते, हम अफगान डायनेस्टी के बारे में हम पढ़ रहे होते और मुगल के बारे में हम यहाँ पे फिर नहीं पढ़ रहे होते। हम मुगल एम्पायर यानी कहाँ पे खत्म हो जाता है? हुमायूं पे, बाबर से शुरू होता है और हुमायूं पे ही खत्म हो जाता अगर ये दोबारा से स्टैब्लिश री स्टैब्लिश अगर ये नहीं करता तो, राइट। सो अब हमें देखने को मिलता है थर्ड रूलर इसका मुगल एम्पायर का, और जो कि कौन है? अकबर है। अकबर थोड़ा, अकबर जो है ना वो एक्चुअल इसको फाउंडर बोला जाता है, एक्चुअल सुल्तान बोला जाता है किसका? मुगल एम्पायर का। इसने ही सब कुछ मतलब जितना कुछ अच्छा किया है या जो कुछ भी किया है ना, इसने बहुत कुछ किया है, हर चीज़ में, हर एरिया में इसने कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ किया है और काफ़ी अच्छा किया है। तो ये सबसे अच्छा रूलर भी था मुगल एम्पायर का और मतलब काफ़ी लोग इसको पसंद भी करते थे, ये काफ़ी सही रूलर था मुगल एम्पायर का। तो अब यहाँ पे हम देख रहे हैं कि मुगल एम्पायर क्या हो रही है, कंटिन्यू हो रही है। कब? 1556 से अगेन 1605 तक ये अकबर का टाइम पीरियड है, राइट। क्योंकि 1556 में फिर क्या हुआ था कि हुमायूं की डेथ हो गई थी, तो फिर अकबर को यहाँ पे थ्रोन पे बिठाया गया था। और ये क्वेश्चन में डिस्कस किया हुआ है पीवाईक्यू में कि अकबर की एज क्या थी उस टाइम पे जब इसको थ्रोन पे बिठाया गया। सो ये सिर्फ थर्टीन ईयर्स का था, ठीक है। तो ये सिर्फ कितना, थर्टीन ईयर्स का था जब इसको अपने थ्रोन पे बिठाया गया था, क्योंकि इसकी फादर जो थे हुमायूं उसकी डेथ हो गई थी, राइट। अब नेक्स्ट आता है कि इसका सबसे पहले अकबर का जो, अकबर का ओरिजिनल नेम क्या है, तो जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर बादशाह गाजी, ये इसका पूरा नाम है। और ये काफ़ी इसमें ऐड वगैरह चीज़ हुई है तो वो स्टोरी में हम नहीं जाएंगे। उसके बाद इसका रेजेंट जो था ये पीवाईक्यू में डिस्कस किया था। इसका रेजेंट कौन था, तो वो था बैराम खान, राइट। अकबर का रेजेंट यानी कि उसको किसने संभाला एक तरीके से ना, उसके फादर की डेथ होने के बाद उसको किसने संभाला, क्योंकि उसको इतनी नॉलेज नहीं थी कि थ्रोन पे वो बैठ तो गया बट उसको संभालना कैसे है, रूल कैसे करना है, वो सब उसको नहीं आइडिया था। तो वो सब उसको किसने सिखाया और किसने उसको गाइडेंस दी, तो वो था बैराम खान।
राइट। उसके बाद एक यही पॉइंट इंपॉर्टेंट है, पेटीकोट गवर्नमेंट हुई थी किसके टाइम पे? अगर क्वेश्चन इस तरीके से आता है कि पेटीकोट गवर्नमेंट किस टाइम पे, यानी कि किसके रूल रेन में हुई थी, तो वो था अकबर के टाइम पे। ये था क्या, कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है, ये बस इतनी चीज़ थी कि अकबर रूल कर रहा था किसके इन्फ्लुएंस में आके, महम आगा और आदम खान, ठीक है। तो इन दोनों के इन्फ्लुएंस में अकबर अकबर जो था वो रूल कर रहा था, तो उस पॉइंट को जस्ट कहते हैं कि पेटीकोट गवर्नमेंट, राइट। मतलब खुद की पावर से वो रूल नहीं कर रहा, किसी के इन्फ्लुएंस में आके रूल कर रहा है, तो that is petticoat government. बस इतना ही इसमें है, बाकी स्टोरीज वगैरह में हम नहीं जाएंगे, हम बस रिवीजन कर रहे हैं यहाँ पे। और मेरा यही मोटिव है कि आपको जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है ना, अब आप लोग स्टोरी पढ़ने का टाइम नहीं है, तो जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो जस्ट आप लोग इसको नोट डाउन करो और अच्छे से उनको बार बार पढ़ो ताकि अच्छे से वो आपको लर्न हो जाए, राइट। नेक्स्ट आता है अकबर की अकबर की वाइफ का नाम क्या है, हरक्का बाई, जिसको जोधाबाई के नाम से भी जाना जाता है, राइट। और ये एक हिंदू फैमिली से बिलोंग करती थी, जो कि डॉटर किसके हैं, भारमाल की, राजपूत थे ये, राजपूत ऑफ अजमेर और जयपुर, राइट। सो ये भारमल किंगडम, भारमल किंग की ये क्या थी, डॉटर थी, जिनको जोधाबाई के नाम से भी जाना जाता है, और इनका नाम क्या था, हरक्का बाई। क्लियर। नेक्स्ट पॉइंट आता है कि अकबर ने एक नया रिलीजन स्टार्ट किया था, ये भी डिस्कस किया हुआ है। अकबर ने नया रिलीजन कौन सा स्टार्ट किया था, दीन इलाही, राइट। दीन इलाही अकबर ने नया रिलीजन स्टार्ट किया था, और इसको फॉलो करने वाला कौन था, एक ओनली हिंदू, तो that was Birbal. और बहुत ही कम लोग थे जिन्होंने इसको फॉलो किया था, तो उसमें से एक बीरबल था जिसने इसको फॉलो किया था। बीरबल कौन है वो हम जानेंगे अभी थोड़ी देर में। अकबर ने दो बैटल, अकबर के टाइम पे क्या हुए, दो बैटल्स हुए हैं, और ये दो ही बैटल हुए हैं इसके टाइम पे। तो सेकंड बैटल ऑफ पानीपत हुआ एक तो, अच्छा फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत कब हुआ था, तो ये 1526 में हुआ था, राइट। उसके आप लोग याद कर सकते हैं कि उसके तीन तीस साल बाद कौन सा हुआ है, सेकंड बैटल ऑफ पानीपत, जो कि हुआ है 1556 में, 1556 में। और ये किस किस के बीच में हुआ है, हेमू और बहराम खान के बीच में। हेमू जो था वो मोहम्मद आदिल शाह की साइड से था, और बहराम खान क्योंकि अकबर का रेजेंट था इसलिए अकबर की साइड से कौन लड़ रहा था, बहराम खान लड़ रहा था, राइट। इसमें अकबर जीत जाता है अगेन। इसमें सेकंड बैटल होता है इसका बैटल ऑफ हल्दी घाटी, जो कि काफी फेमस बैटल है। 1576 में ये बैटल लड़ा गया था। किस किस के साथ, तो अकबर और राणा प्रताप, महाराणा प्रताप जो थे उनके साथ ये बैटल लड़ा था। किसने, अकबर ने। और अकबर की साइड से कौन था, मानसिंह। मानसिंह कौन था, ये भी राजपूत था और ये भी राजपूत थे। तो एक्चुअली ये दोनों राजपूत होने के बाद भी ये दोनों आमने सामने लड़ रहे थे। क्यों? क्योंकि जो मानसिंह है ना वो किसका भाई था, तो वो हरक का भाई यानी जोधा भाई का, जोधा बाई का कजन था। तो इसलिए वो, क्योंकि अब वो किसका साइड देगा, वो अकबर की साइड देगा, क्योंकि जोधा बाई उसकी सिस्टर थी तो इसलिए वो अकबर की साइड देगा। तो अकबर के साइड से कौन लड़ रहा था, मानसिंह। मानसिंह भी राजपूत था और राणा प्रताप भी मेवाड़ के राजपूत थे, और ये आमेर के राजपूत थे। कौन, मानसिंह। सो आ, ये एक्चुअली बाद में इनके क्या बन गए थे, वो जैसे कहते हैं ना कि गवर्नर कह सकते हो कि इन्होंने इसको लैंड भी दे दिया था, एक एक जगह की इन्होंने इसको ऑनरशिप दे दी थी कि उस जगह की ऑनरशिप, अमीर की ऑनरशिप कौन किसको दे दी थी, मानसिंह को दे दी थी। किसने, अकबर ने। सो, ये दोनों बैटल्स लर्न हो गए अच्छे से। सेकंड बैटल ऑफ पानीपत 1556 में और third sorry battle of Haldi Ghati 1576 में, यानी कि 20 साल बाद इसके, ठीक है। तो पहला बैटल 30 साल बाद, फिर 20 साल बाद, ऐसे कुछ लर्न कर सकते हैं। नेक्स्ट आगे चलते हैं। अब कैपिटल शिफ्ट भी हुई थी इसके टाइम पे। इसने कहाँ से कैपिटल शिफ्ट करी थी, आगरा से फतेहपुर सीकरी। तो इसने कंप्लीट शिफ्ट नहीं किया था एक तरीके से, आगरा में भी इसका था, लेकिन ये फतेहपुर सीकरी इसकी सेकंड कैपिटल थी, राइट। फतेहपुर सीकरी इसकी सेकंड कैपिटल थी। और ये क्यों इसने सेकंड कैपिटल बनाई थी, फतेहपुर सीकरी में इसने शिफ्ट क्यों किया था, क्योंकि आ, वो स्टोरी हमने पीवाईक्यू में डिस्कस करी थी कि जो उसका इसके वो थे, कौन थे, स्पिरिचुअल मेंटर थे एक, है ना, सलीम चिश्ती जिसका नाम था, सलीम चिश्ती, ये रहा इनका, है ना। तो सलीम चिश्ती जो थे वो कहाँ पे रहते थे, तो वो रहते थे फतेहपुर सीकरी में। सीकरी पहले था उसका नाम, फिर फतेहपुर सीकरी रखा गया बाद में उसका नाम। तो सलीम चिश्ती जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट थे अकबर के लिए, क्योंकि इन्होंने प्रिडिक्ट किया था कि अकबर का एक सन होगा जिसका नाम आ, सलीम रखा रखा जाएगा। मतलब उन्होंने इसके इस सलीम जो रखा था वो इन चिश्ती के नाम पे ही इसका अकबर के बेटे का नाम सलीम रखा था, ठीक है। तो ऐसे इन्होंने प्रिडिक्शन किया था, इसलिए अकबर इनको काफ़ी फॉलो करता था और उन्हीं को ऑनर करने के लिए अकबर ने इसको जो कैपिटल जो थी फतेहपुर सीकरी ये लेके गया था। और फिर आगे आर्किटेक्चर से आते हैं, तो सलीम जो सलीम चिश्ती थे उनका टॉम भी अकबर ने ही बनवाया था, कहाँ पे, फतेहपुर सीकरी में ही बनवाया है। और उसके बाद ये आर्किटेक्चर से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अकबर ने काफ़ी सारा सब कुछ बनवाया है, काफ़ी आर्किटेक्चर में इसने काफ़ी ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूट किया है। तो फतेहपुर सीकरी सबसे पहले इसने बनवाया था, एक सिटी बनवाई थी फतेहपुर सीकरी, जो कि कहाँ पे है, आगरा के पास में, नियर आगरा। उसके बाद Agra fort, Lahore fort, Allahabad fort, Ibadat Khana. Ibadat Khana क्या था, जहाँ पे ये लोग क्या करते थे, कौन सी स्पिरिचुअल मीटिंग करते थे, राइट, अकबर। और ये कहाँ पे बना हुआ है, फतेहपुर सीकरी में ये हॉल बना हुआ है। नेक्स्ट आता है शीश महल, then पंच महल, हमने डिस्कस किया था कि इसको और क्या बोला जाता है, ड्रीम ऑफ स्टोन्स इसको बोला जाता है। Dream of dream in marbles किसको बोला जाता है, तो बोला जाता है ताजमहल को। ड्रीम इन मार्बल्स किसको बोला जाता है, ताजमहल को। एंड ड्रीम इन स्टोन्स किसको बोला जाता है, पंचमहल को। तो ये सब जितना भी आर्किटेक्चर देख रहे हैं ये कहाँ पे है मेनली, ये फतेहपुर सीकरी में बने हुए, ठीक है। बुलंद दरवाजा कहाँ पे, ये ये भी सीकरी में बना हुआ है। क्लियर इतना बात, मूव ऑन करते हैं। तो आप देख रहे हैं कि अकबर ने कितना सारा काम किया है, तो इसलिए इसकी ज़्यादा स्लाइड्स हैं। तो नेक्स्ट है, इसने अबॉलिश किया था जजिया को, ठीक है। जजिया एक एक रिलीजियस टैक्स था जो कि नॉन मुस्लिम से लिया जाता था, तो इसको अबॉलिश किसने किया था, अकबर ने इसको अबॉलिश किया था। तो आप इसको देख सकते हैं कि 1556 में अकबर ने इसको अबॉलिश कर दिया था। उसके बाद अकबर के नौ रत्न इनको बोलते हैं, नाइन जूल्स ऑफ अकबर, नौ रत्न अकबर के, तो इनके बारे में हमें पता होना चाहिए।
सबसे पहले कौन है? बीरबल, जो कि इसका एडमिनिस्ट्रेटिव हेड था। और नेक्स्ट है अबुल फजल और फैजी, ये दोनों स्कॉलर थे, या फिर आप इनको पोइट भी कह सकते हैं, और इसके क्या कह सकते हैं, इनकी दोनों बेसिकली इसके कोर्ट पोइट थे और स्कॉलर, यानी जितना ही पढ़ाई लिखाई से जो भी काम होता था वो सब कौन करते थे? अबुल फजल और इसका फैजी। बुक्स वगैरह जो लिखनी है वो सब कौन संभालेगा? अबुल फजल और फैजी, ठीक है, ये सब ये दोनों काम संभालेंगे। और उसके बाद तोदरमल जो था वो फाइनेंस मिनिस्टर था, यानी कि रेवेन्यू डिपार्टमेंट संभाल रहा था कौन? तोदरमल। और भगवान दास और ये जो आपके मानसिंह हैं, ये दोनों कौन थे? मानसिंह अभी हमने डिस्कस किया था इनके बाद, इनके बारे में कि ये कौन थे? ये आमेर के वो थे, मनसबदार, मनसबदार जो थे कहाँ के थे? आमेर के थे। इन्होंने ही वो जो बैटल था हल्दी घाटी वाला, वो इन्होंने लड़ा था उसके साथ, ठीक है। सो मानसिंह हो गए और भगवान दास, ये दोनों क्या थे? मनसबदार थे। आप लोग इसको गवर्नर से भी समझ सकते हैं। उसके बाद जो तानसेन था वो म्यूजिशियन थे, और मुल्ला दो प्याजा, क्योंकि इसके नाम में प्याज आ रहा है इसलिए आप इसको लर्न कर सकते हैं कि ये क्या था, कुक था। और अब्दुल रहीम खाने खाना, तो ये ये भी एक कोर्ट पोइट था, किसके टाइम में? अकबर के टाइम में। और हमने देखा था कि जो बाबर का जो उसकी तुजुक बाबरी थी उसको ट्रांसलेट किया था पर्शियन में किसने, तो वो भी इसने किया था अब्दुल रहीम खाने खाना ने, राइट। और उसका नाम रखा था फिर बाबरनामा। क्लियर है इतना पार्ट? तो ये नाइन रूल्स भी आपको अच्छे से लर्न करने हैं। उसके बाद नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। ये फाइनल है अकबर के बारे में। तो अकबर की ये दो इंपॉर्टेंट बुक हैं, एक्चुअली ये एक ही बुक है बट इसकी वॉल्यूम्स तीन थी, तो हमने इसको डिस्कस किया हुआ ऑलरेडी। सो अकबरनामा क्या था? अकबरनामा अकबर की बायोग्राफी थी, राइट। अकबर की बायोग्राफी थी जो कि पर्शियन में लिखी थी। किसने लिखी थी? अबुल फजल ने लिखी थी। अबुल फजल अभी हमने देखा कि ये क्या था, इसका ये एक स्कॉलर था अकबर के कोर्ट में, ठीक है। और ये इसका, अब इसको कोर्ट पोएट बोल सकते हैं। उसके बाद अकबरनामा जो था वो हमने डिस्कस किया था कि तीन वॉल्यूम्स में इसको लिखा गया था, राइट। जो उसकी थर्ड वॉल्यूम थी उसी का नाम क्या है? एन ए अकबरी। थर्ड वॉल्यूम जो थी इसका उसी का नाम क्या था? एन ए अकबरी। और थर्ड वॉल्यूम में किसके बारे में डिस्कशन किया हुआ है? क्वेश्चन इस तरीके से भी अगर आ जाए तो हमें पता है कि जो थर्ड वॉल्यूम थी यानी एन ए अकबरी में अकबर के एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में पूरा डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है। अकबर एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था, उसकी पॉलिसीज क्या थी, वो किस तरीके से रूल करता था, अटैक किस तरीके से करता था, तो ये सब चीज़ें जो हैं एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड, ये सब कहाँ पे इसको कहाँ पे इस, इसके बारे में डिस्क्रिप्शन मिलता है। तो ये एन ए अकबरी जो कि क्या है, थर्ड वॉल्यूम है किसकी, अकबरनामा की। अकबरनामा क्या है, ये बायोग्राफी है अकबर की जो कि किसने लिखी है, अबुल फजल ने लिखी है, राइट। इतना बात क्लियर है। नेक्स्ट, अकबर ने इंट्रोड्यूस किए थे दो सिस्टम। सबसे पहले है मनसबदारी सिस्टम। तो मनसबदारी सिस्टम क्या है, जत और सवार। जत और सवार ये मनसबदारी सिस्टम है। ये सिस्टम कुछ उसी से रिलेटेड है जो हमने अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे देखा था, आप सबको याद होगा, हमने कल ही डिस्कस किया है इसको। अलाउद्दीन खिलजी के टाइम में हमने देखा था कि उसने कौन सा एक सिस्टम इंट्रोड्यूस किया था कि उस एक वो हॉर्स ब्रांडिंग वाला था और उसका जो वो थे, जो उसके मिलिटेंट्स थे उसको रोल नंबर उसने एक तरीके से दिया था, है ना। तो एक उस वो किसका सिस्टम था, अलाउद्दीन खिलजी का सिस्टम था।
क्लियर? सिमिलर सिस्टम ये हमें देखने को मिलता है किसका, अकबर का, जिससे क्या, जिसका नाम क्या रखा गया है, मनसबदारी सिस्टम, राइट। और नेक्स्ट इसका एक सिस्टम था तुलादान सिस्टम। तो ये सिस्टम क्या था बेसिकली कि जितना कि सुल्तान का, यानी जितना जो अकबर का जितना वेट है उतना ही सेम वेट का जो प्रेशियस आइटम होते थे, यानी कि गोल्ड हो गया और प्रेशियस प्रेशियस जो पर्ल्स वगैरह होते थे, उन सबको पहले वेट किया जाएगा, यानी अकबर के वेट के जितना वो उसको वेट किया जाएगा और उसको फिर जो भी जितने भी इनकी प्रजा है, जितने भी इनके नेटिजन्स हैं उस प्लेस के, तो उन उनमें उसको डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, राइट। सो ये सिस्टम था तुलादान सिस्टम। एंड मनसबदारी सिस्टम आपको पता ही चल गया कि ये किससे रिलेटेड है, ये इसके मिलिट्री आर्मी डिपार्टमेंट से रिलेटेड है, ठीक है, इस तरीके से कुछ समझ सकते हैं। सॉरी, uh, ये इसके जतन सवार जो था ये रेवेन्यू से आएगा, क्योंकि मनसबदारी सिस्टम क्या है, एक बार थोड़ा सा चलो समझ ही लेते हैं इसको। मनसबदारी सिस्टम क्या था कि जैसे मनसब होता है तो ये एक तरीके की रैंक होती है, मनसब जो है एक तरीके की क्या है, रैंक है जो कि दे दी जाती थी एक पर्सन को। और वो जत क्या होता है कि एक जगह का जैसे वो लैंड होल्ड कर रहा है तो उसके बाद वहां से जितना भी रेवेन्यू आ रहा है, सिमिलर कंसेप्ट था अलाउद्दीन वाला कि वो जो आएगा वो उसको उसके सपोज उसमें उसके साथ में जो है, जैसे ये जिस जिस मनसब को ये मिला है उसके पास कुछ, वो क्या करेगा, वो अपने साथ कुछ होल्ड करेगा, किसको, आर्मी को, ठीक है, कुछ नंबर ऑफ आर्मी वो होल्ड करेगा और उसको जितनी भी सैलरी पे करनी होगी ना वो इसी लैंड से पे होगी। तो कुछ इस तरीके का सिस्टम था मनसबदारी सिस्टम। उसके बाद ये तुलादान सिस्टम हो गया। नेक्स्ट ये पॉइंट हमने डिस्कस किया हुआ है कि तुलसीदास जो थे उन्होंने क्या लिखा था, रामचरित मानस लिखा था एक तो, और वो किसके कंटेम्प्रेरी हैं, तो वो अकबर के कंटेम्प्रेरी थे, राइट। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट ये हमने डिस्कस किया था कि बदाऊनी जो था उसने ट्रांसलेट करी थी क्या, महाभारत एंड रामायणा, किसमें, पर्शियन में। और ये किसने करवाई थी, तो ये करवाई थी किसने, अकबर ने करवाई थी। और ये किसने करी थी, बदाऊनी ने। तो बदाऊनी भी जो था ये अकबर के कोर्ट में ही था, राइट। ये अकबर के कोर्ट में भी, ये भी एक एक तरीके का कोर्ट पोएट ही था अकबर के टाइम में, अकबर के कोर्ट में, लेकिन ये नौ नौ रतन में नहीं था, ठीक है, जो नाइन जूल्स थे उसमें उसका पार्ट ये नहीं था, लेकिन ये भी एक कोर्ट पोएट था, ये फ्रीक्वेंट यहाँ पे रहता था। और उसके बाद बदाऊनी ने जो है वो ट्रांसलेट करी थी महाभारत और रामायण को, किसमें, पर्शियन लैंग्वेज में, राइट। उसके बाद अकबर का टॉम कहाँ पे है, तो ये है सिकंदरा में। सिकंदरा कहाँ पे है, नियर आगरा, राइट। सिकंदरा कहाँ है, नियर आगरा। क्लियर हो गया ये इतना पार्ट। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट रूलर पे, जो कि है जहांगीर। जहांगीर कौन है अब, ये है अकबर का बेटा। तो जैसे कि हमने देखा था कि सलीम चिश्ती से रिलेटेड था ना, तो ये वही आ गया सलीम, जिसका नाम रखा गया था सलीम। शेखो बाबा भी इसको बोला जाता है क्योंकि ये शेख जो सलीम चिश्ती थे उनके ही नाम पे इनका नाम, इसका नाम रखा गया था, तो इसलिए इसका शेखो बाबा भी इसको बोला जाता है।
ये जाना जाता था अपने स्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन एडमिनिस्ट्रेशन जस्टिस के लिए, और इसने एक डिपार्टमेंट भी उसके लिए इस्टेब्लिश किया था, जंजीर ए अदालत, राइट। ये इसका जस्टिस वाला डिपार्टमेंट था, ठीक है, जस्टिस से रिलेटेड था ये डिपार्टमेंट इसका, यानी जस्टिस के लिए काफ़ी ज़्यादा वो था आ, कि एकदम स्ट्रिक्ट था एकदम जस्टिस को लेकर, तो उसके लिए इसने एक अपना सेपरेट डिपार्टमेंट खोला हुआ था, जंजीर ए अदालत। इसकी वाइफ का नाम ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है एग्जाम में कि नूर जहाँ इस, इस तरीके से देगा कि नूर जहाँ किसकी वाइफ है या फिर नूर जहान का एक्चुअल नेम क्या है। ये इस तरीके से दो क्वेश्चन आए प्रीवियस ईयर में। तो इसका ओरिजिनल नेम जो है वो वो था मेहरूनिशा, और इसका सेकंड नेम इसका क्या है, नूर जहाँ, यानी इसका निक नेम नूर जहाँ भी है और इसको पादशाह बेगम भी बोला जाता है। तो ये तीनों नाम आपको याद रखने हैं, मेहरूनिशा, नूर जहाँ एंड पादशाह बेगम। उसके बाद दो विजिटर आए थे जहांगीर के टाइम में, ये हमने डिस्कस किया था कौन कौन थे। तो कैप्टन विलियम हॉकिंस जो कि ईस्ट इंडिया कंपनी से था, और सर थॉमस रॉ जो कि कहाँ से था, इंग्लैंड से आया था। तो ये दो विजिटर्स आए थे जहांगीर के टाइम पे, इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो ये दोनों याद रखने हैं। एक तो विलियम हॉकिंस, दूसरा सर थॉमस रो। तो ये दोनों लोग ने विजिट किया था जहांगीर के टाइम पे, जहांगीर के कोर्ट में, राइट। नेक्स्ट है इसकी बुक तुजुक ए जहांगीरी। अगेन ये क्या है, इसकी ऑटोबायोग्राफी है, जो कि किसमें लिखी गई है, पर्शियन में लिखी गई है। क्लियर। तो अभी तक जो हमने देखा कि पर्शियन में जैसे इन्होंने लिखी हुई है, तो उसके बाद अकबर की पर्शियन में लिखी गई, लेकिन बाबर की लिखी गई थी तुर्की में, उसको फिर पर्शियन में ट्रांसलेट करवाया गया था। क्लियर। ये पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि पेंटिंग जो थी वो जेनिथ पे थी किसके टाइम पे, during the time of Jahangir. तो जहांगीर के टाइम पे पेंटिंग जेनिथ पे थी, और इसके कोर्ट के कुछ फेमस पेंटर्स थे जो कि जिनका नाम क्या है, अब्दुल हसन और उस्ताद मंसूर और भीषण दास, राइट। इन तीनों के आपको नाम याद रखने हैं। एक हमने पीवाईक्यू में एक क्वेश्चन डिस्कस भी किया था इससे रिलेटेड, है ना। तो फेमस पेंटर्स कौन थे, जिसमें कि उस्ताद मंसूर ऑप्शन में हमें टिक करना था, राइट। सो जहांगीर के टाइम के फेमस पेंटर्स कौन थे, अब्दुल हसन, उस्ताद मंसूर और भीषण दास, ठीक है। ये पॉइंट क्लियर हो गया। उसके बाद आर्किटेक्चर में इसने सिर्फ एक ये मोती मस्जिद बनवाई है जो कि कहाँ पे है, लाहौर में। अच्छा, अब ये पॉइंट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और कंफ्यूजिंग है, तो इसको एक बार देख लेते हैं। मोती मस्जिद जो है ना, वो तीन मोती मस्जिद मेजरली हमें देखने को मिलती है। तीन मोती मस्जिद बनाई हुई हैं डिफरेंट डिफरेंट रूलर्स ने। तो देख लेते हैं सबसे पहले कौन सी कहाँ है और किसने बनवाई है। लाहौर में हमने सबसे पहले देख ली कि लाहौर में किसने बनवाई है, जहांगीर ने बनवाई है, राइट। उसके बाद एक मोती मस्जिद है कहाँ पे आप, आपकी है दिल्ली में, जिसको किसने बनवाई है, औरंगजेब ने बनवाई थी। और जो लास्ट मोती मस्जिद है वो कहाँ पे बनवाई है, तो वो बनवाई है आगरा में, और वो किसने बनवाई है, वो बनवाई है शाहजहां ने, शाहजहां ने।
राइट। तो ये तीनों चीज़ें आपको क्लियर होगी कि ये मोती मस्जिद तीन जगह बनी हुई है। तो इस ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्योंकि ये कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, तो ये पूछा जाने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि मोती मस्जिद लाहौर में किसने बनवाई है। तो याद रखना लाहौर में बनवाई है जहांगीर ने, राइट। लाहौर में बनवाई थी जहांगीर ने, दिल्ली में बनवाई थी औरंगजेब ने। और ये दिल्ली में आपके red fort red fort premises में है जो मोती मस्जिद, वो किसने बनवाई थी? औरंगजेब ने। और आगरा वाली मोती मस्जिद बनवाई थी शाहजहां ने, क्लियर। और उसके बाद जहांगीर का टॉम कहाँ पे है? तो इसका टॉम था शाहदरा लाहौर में, क्लियर इतना बात। नेक्स्ट रूलर पे चलते हैं अपने। नेक्स्ट आ गया शाहजहां, राइट। शाहजहां का रियल नेम क्या था? तो इसका रियल नेम था खुर्राम। इसकी वाइफ का नाम क्या था? अर्जुमंद बानो, जिसको मुमताज महल के नाम से जाना जाता है। आर्किटेक्चर अब देख लेते हैं इसका। तो सबसे पहले इसने रेड फोर्ट बनवाया, राइट। रेड फोर्ट इसने कहाँ पे बनवाया? दिल्ली में। ताजमहल इसने बनवाया है कहाँ पे? आगरा में, जिसको ड्रीम इन मार्बल्स के नाम से जाना जाता है। और जामा मस्जिद इसने बनवाई कहाँ पे? दिल्ली में। उसके बाद मोती मस्जिद, अभी हमने डिस्कस किया कि मोती मस्जिद शाहजहां ने कहाँ पे बनवाई थी? आगरा में बनवाई थी, क्लियर। उसके बाद खास महल, ये भी आगरा में। Then मुस्मान बुर्ज, ये भी इसने आगरा में बनवाया। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आर्किटेक्चर से पूछा जा सकता है। ये क्वेश्चन आया था कब? सी एच एस एल आपका C H S L two thousand fourteen या फिर फिफ्टीन में पूछा गया था कि ताजमहल किसने बनवाया, कहाँ पे बना हुआ, इस तरीके से कुछ क्वेश्चन था, है ना। और उसके बाद विजिटर आए थे इसके इसके भी कोर्ट में। जहांगीर के कोर्ट में कौन कौन से दो विजिटर आए थे? तो विलियम्स हॉकिंस था और दूसरा कौन सा? थॉमस रो, ठीक है, याद रखना है। उसके बाद विजिटर आए थे इसके कोर्ट में, शाहजहां के कोर्ट में। तो ये मनुक्की हमने डिस्कस किया था पीवाईक्यू में, ठीक है। मनुक्की जो था वो 1653 में आया था। डेट ना भी याद रहे तो चलेगा, बस हमें इसका ये पूछा जाता है कि किसके टाइम पे इन्होंने विजिट किया था। तो जैसे हम अंदाजा उस टाइम भी लगा सकते हैं क्योंकि हमें अगर अकबर का ये सॉरी शाहजहां का अगर हमें टाइम पीरियड याद है तो हम मनुक्की को बता सकते हैं कि वो लगभग इस टाइम पीरियड पे आया होगा, right. So Manucci, Tavernier and Barbier, right. Manucci, Tavernier and Barbier, ये तीनों ही कोर्ट पोएट सॉरी ये तीनों ही विजिटर आए थे किसके टाइम पे? शाहजहां के टाइम पे, राइट। नेक्स्ट, शाहजहां ने कैपिटल शिफ्ट करी थी कहाँ से? इसने अपनी नई कैपिटल बनाई थी जो कि शाहजहानाबाद के नाम से जाना जाता है जिसको। और ये कौन सी है? ये पुरानी दिल्ली जो है, पुरानी दिल्ली जो रीजन है आपका रेड फोर्ट वाला, वो जो पूरा रीजन है वो शाहजहां ने उसको स्टैब्लिश किया था। और उसका नाम क्या रखा था उस टाइम पे? शाहजहानाबाद, यानी जिसको आज हम पुरानी दिल्ली के नाम से जानते हैं, वो एक्चुअल में जो जब उस वो फाउंड हुई थी तो उसका नाम क्या था? तो उसका नाम था शाहजहानाबाद, राइट। और वो किसने स्टैब्लिश की थी? शाहजहां ने। उसके बाद इसने कैपिटल शिफ्ट कहाँ से करी थी? तो इसने कैपिटल शिफ्ट करी थी आगरा से, क्लियर। इसने बिल्ड करवाया था फेमस तख्ते तोस और पिकॉक थ्रोन जिसको बोला जाता है। तो फेमस इसने पिकॉक थ्रोन जो था, जो पिकॉक थ्रोन जो कि अब अभी हम देखेंगे कि आगे जाके उसको प्लंडर कर लिया जाएगा नादिर शाह के द्वारा। तो नादिर शाह उसको प्लंडर करके लेके चला जाएगा पर्शिया, और उसको तो उस थ्रोन को या फिर उस तख्ते तो उसको बिल्ड किसने करवाया था? तो उसको बिल्ड करवाया था शाहजहां ने। नेक्स्ट ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है कि शाहजहां का बेटा था दारा शिकोह। तो इसको हम अलग से, हमने दारा शिकोह मतलब इसके बेटे वगैरह को हमने अलग से नहीं लेखा, वो इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये बस पॉइंट एक इंपॉर्टेंट है।
कि शाहजहां का बेटा था कौन? दारा शिकोह। और इसने ट्रांसलेट क्या करवाया था? इसने गीता और उपनिषद को ट्रांसलेट करवाया था किसमें? पर्शियन में। अभी हमने देखा कि रामायण और महाभारत को ट्रांसलेट करवाया था पर्शियन में, वो किसने करवाया था? अकबर ने करवाया था। और किसने ट्रांसलेट कर रहा था? तो बदाऊनी ने उसको ट्रांसलेट किया था, राइट। अब हमने देखा कि गीता और उपनिषद जो होते थे उनको भी ट्रांसलेट करवाया गया था पर्शियन में, तो वो किसने ट्रांसलेट करवाया था? शाहजहां ने ट्रांसलेट कर, सॉरी दारा शिकोह ने ट्रांसलेट करवाया था उसको, राइट। दारा शिकोह कौन था? Dara Shikoh was the son of Shahjahan. Shahjahan का टॉम कहाँ पे है? ताजमहल में। शाहजहां और मुमताज, यानी कि शाहजहां और मुमताज महल दोनों का ही टॉम कहाँ पे बना हुआ है? ताजमहल के अंदर बना हुआ है। नेक्स्ट औरंगजेब, ये लास्ट हम मुगल एम्परर देखेंगे, ठीक है, ये लास्ट मुगल एम्परर है अपना। इसका टाइम पीरियड कितना है? 1658 से 707 तक, मतलब लास्ट इंपॉर्टेंट इसको हम बोलेंगे, लास्ट मुगल एम्परर नहीं बोलेंगे, लास्ट इंपॉर्टेंट मुगल एम्परर बोलेंगे इसको हम। तो टाइटल इसको इस, इसको टाइटल मिला हुआ था आलमगीर और जिंदा पीर का, राइट, आलमगीर एंड जिंदा पीर, इसको ये दो टाइटल मिले हुए थे। और इसकी वाइफ का नाम क्या था? इसकी वाइफ का नाम था रबिया उद दौरा, राइट, इसकी वाइफ का नाम था रबिया उद दौरा। इसने दोबारा जजिया को इम्पोज करा था और इसने कुछ चीज़ें बैन करी, तो वो चीज़ देख लेते हैं। सबसे पहले इसने सती सिस्टम को बैन किया था, उसके बाद झरोखा दर्शन, इसने ये बैन किया था। आ, कल हमने डिस्कस किया था झरोखा दर्शन के बारे में कि वो किसने बैन किया था, अलाउद्दीन खिलजी ने, ठीक है, हमने ऐसा कुछ डिस्कस किया था ना। तो एक्चुअली वो थोड़ा आ, यहाँ पे हम उस उस पॉइंट को यहाँ नहीं लिखना हमें, अलाउद्दीन खिलजी ने इसको बैन नहीं किया था, उसको औरंगजेब ने बैन किया था, राइट। तो वो क्योंकि ये दोनों सेम लगते हैं रूलर्स, औरंगजेब और अलाउद्दीन खिलजी, दोनों मतलब इनका जो टेम्परामेंट था वो बिल्कुल सेम था और नेम भी इनका लगभग एक जैसे लगता है, तो इसलिए वो शायद मैंने आपको यहाँ पे लिखवा दिया था। लेकिन औरंगजेब ने इसको बैन किया था, यानी कि जो झरोखा दर्शन है उसको बैन किसने किया था, तो उसको किया था औरंगजेब ने बैन किया था। इसने अपने कोर्ट में म्यूजिक भी बैन किया था और इसने तुलादान सिस्टम को भी बैन किया था। अब यहाँ से क्वेश्चन आता है कि तुलादान सिस्टम बैन किसने किया था? औरंगजेब ने। और स्टार्ट किसने किया था? तो वो किया था अकबर ने, राइट। तुलादान सिस्टम स्टार्ट किया था अकबर ने, बैन किसने किया था? औरंगजेब ने। इसने बुक कौन सी लिखी थी? राकत ए आलमगीरी, राकत ए आलमगीरी इसने बुक लिखी थी। आर्किटेक्चर से देख लेते हैं तो इसने बीबी का मकबरा बनाया था, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है इसके आर्किटेक्चर से, काफी पूछा जाता है, जिसको ब्लैक ताजमहल भी बोलते हैं, राइट। और इसने कहाँ पे बनवाया था? तो ये औरंगाबाद में बनाया था। ये क्या था बीबी का मकबरा? तो ये जो इसकी वाइफ थी रबिया उद दौरा, ये इसका टॉम था, यानी रबिया उद दौरा जो कि औरंगजेब की वाइफ थी, उसका टॉम क्या था? बीबी का मकबरा के नाम से उसको जाना जाता है और ये इसको ब्लैक ताजमहल भी बोलते हैं। एंड ये कहाँ पे सिचुएटेड है? तो ये औरंगाबाद महाराष्ट्र में इसको बनवाया गया था, राइट। नेक्स्ट आता है अपना मोती मस्जिद दिल्ली वाला। अभी हमने डिस्कस किया थी मोती मस्जिद, तीन तीनों डिस्कस करी हमने। तो मोती मस्जिद जो दिल्ली में बनवाई थी वो किसने बनवाई थी? औरंगजेब ने बनवाई थी और ये रेड फोर्ट प्रेमाइसिस में है।
क्लियर। नेक्स्ट आता है कि इसका अब इसका टॉम कहाँ पे है। अभी तो इसने अपनी बीबी का मकबरा बनवाया और अब इसका खुद का टॉम कहाँ पे है, तो वो इसका खुद का टॉम है खुल खुलदाबेद, खुलदाबेद दौलताबाद, ये भी कहाँ पे है, महाराष्ट्र में है, राइट। बीबी का मकबरा कहाँ पे बना हुआ है, औरंगाबाद महाराष्ट्र में, और इसका खुद का औरंगजेब का टॉम कहाँ पे बना हुआ है, तो that is Daulat Daulatabad Maharashtra में, राइट। लास्ट ही, हाँ अब ये लास्ट हमारे पास ये कुछ पॉइंट्स हैं इंपॉर्टेंट। तो ये एक्चुअली जो लेटर एम्परर्स थे यानी औरंगजेब के बाद, औरंगजेब कब उसकी डेथ हुई थी, 1707 में औरंगजेब की डेथ हुई। बस उसके बाद जो जितने भी एम्परर्स आए ना वो सब क्या थे, इनकॉम्पिटेंट इनकॉम्पिटेंट थे, इनएफिशिएंट थे, यानी कि उसके बाद जो था डाउनफॉल होना शुरू हो गया था किसका, मुगल एम्पायर का। तो देख लेते हैं कौन कौन से आए थे। सबसे पहले तो ये बहादुर शाह वन, तो ये ये कौन था, ये औरंगजेब का बेटा था और इसने अराउंड सिक्सटी सेवेंटी की एज में इसने अपने थ्रोन पे ही बैठा था। सबसे बड़ा बेटा यही था, तो सिक्सटी सेवेंटी की एज में अराउंड ये बैठा था अपने थ्रोन पे बहादुर शाह। तो जैसे कि आप देख सकते हैं सिर्फ पाँच साल तक ये रह पाया जिंदा। तो सबसे पहले बहादुर शाह, फिर जहांदार शाह, फारूक सियर, मोहम्मद शाह, अहमद शाह अब्दाली, Alamgir two, Shah Alam two, Akbar two and then Bahadur Shah two. Main main जो हम पढ़ेंगे इसमें, मतलब एक तो हम बहादुर शाह वन के बारे में पता होना चाहिए, उसके बाद थोड़ा सा हम मोहम्मद शाह के बारे में जानेंगे और लास्ट बहादुर शाह टू के बारे में थोड़ा सा बस एक पॉइंट देखेंगे। बहादुर शाह वन के बारे में हमने पता चल गया कि ये औरंगजेब का सन था और ये लगभग इसने सिक्सटी सेवेंटी के एज में अपना रेन संभाला था। उसके बाद मोहम्मद शाह से एक पॉइंट देखते हैं कि जो नादिर शाह ने प्लंडर किया था, नादिर शाह कौन था, एक इन्वेडर था जो कि कहाँ से आया था, पर्शिया से आया था। इसने प्लंडर किया था और इसने इन्वेड किया था इंडिया को, और ये अपने साथ क्या ले गया था, तख्ते तौस को ले गया था। तख्ते तौस क्या था, एक पिकॉक थ्रोन था, एक बहुत ही अच्छा सा एक थ्रोन था, यानी कि सिंहासन था। और ये किसने बनवाया था, शाहजहां ने इसको बनवाया था। इसको कंस्ट्रक्ट किसने करवाया था, शाहजहां ने, राइट। और कोहिनूर डायमंड भी जो है ये अपने साथ लेके चला गया था during the reign of Mohammad Shah. Mohammad Shah को रंगीला बादशाह ही बोला जाता है, ठीक है। तो ये इतनी पॉइंट बस हमने डिस्कस करना था मोहम्मद शाह के, क्योंकि ये मोहम्मद शाह के टाइम पीरियड पे आया था ना ये नादिर शाह, इसलिए बस ये मोहम्मद शाह थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो गया, अदरवाइज इसके बारे में हमें नहीं पढ़ना पड़ता। तो नादिर शाह ने प्लंडर किया था आ, इंडिया को किसके टाइम पे, तो मोहम्मद शाह के टाइम पे। इस तरीके से क्वेश्चन आ सकता है। लास्ट जो है बहादुर शाह, बहादुर शाह जफर के नाम से इसको जाना जाता है। तो बहादुर शाह टू या फिर बहादुर शाह जफर के नाम से इसको जाना जाता है। तो ये कौन था, ये लीडर था अपने 1857 के रिवॉल्ट में, राइट। जो रिवॉल्ट हुआ था 1857 में, बस अब हम पढ़ने वाले हैं क्योंकि अब हम मॉडर्न हिस्ट्री में एंटर करने वाले हैं, तो अब हम उसी चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। तो जो रिवॉल्ट हुआ था 1857 में, उसमें से दिल्ली से जो लीडर था वो कौन था, अपना बहादुर शाह जफर टू। क्लियर है। तो ये आपसे पूछा जाता है मॉडर्न में, इस तरीके से क्वेश्चन बनता है कि लीडर्स जो थे ना रिवॉल्ट ऑफ 1857 के, उन लीडर्स के बारे में पूछा जाता है कि कौन सा लीडर कौन से एरिया से था।
तो हमारे पास ये बहादुर शाह टू टू जो था वो दिल्ली से हमारे लिए एक लीडर था। उस टाइम ये रेड फोर्ट में रह रहा था। एंड फाइनली ये लास्ट मुगल एम्पायर था और इसको डिपोर्ट कर दिया था। आ, उसकी जो जो डलहौजी की एनेक्सेशन वाली पॉलिसी थी ना, अगर नहीं पता तो कोई बात नहीं, हम जान लेंगे इसको मुगल, अभी हम जब मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ेंगे। सो, इसको जो था इसको एज पेंशनर बना के इसको डिपोर्ट कर दिया था, रंगून इसको भेज दिया गया था और वहीं पे फिर फाइनली इसकी डेथ भी हो गई थी, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा ये लेक्चर कंप्लीट होता है। तो इसमें हमने कंप्लीट देखा मुगल एम्पायर के बारे में, राइट। और I hope कि आपको ये नोट्स काफ़ी समझ आए होंगे, इसको काफ़ी आपको समझ आया होगा यहाँ से कि क्या क्या आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कितना इंपॉर्टेंट है, क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है, क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है। तो जितनी भी चीज़ें इंपॉर्टेंट है बस वही चीज़ें आपको यहाँ पे लिखी हुई हैं। तो इसको आप अब इसके आप हैंड रिटन नोट्स बना सकते हो खुद से, और इसका पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल ही जाएगा, तो वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं, इसके इसके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, उसमें से भी पढ़ सकते हैं, और या फिर आप इस वीडियो को भी दोबारा सुन के यहाँ से इसको भी रिवाइज कर सकते हैं वीडियो से भी, राइट। सो इतना ही था अपने आज के सेशन में। इसमें हमने मुगल एम्पायर को काफ़ी अच्छे से डिस्कस किया और जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो सब डिस्कस किया। तो अगर आपको सेशन अच्छा लगा हो, आपको कुछ सीखने को मिला हो और अपने पॉइंट्स में यानी अपने अपने नोट्स में कुछ नोट डाउन किया हो, तो आप इस सेशन को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। और आप इस वीडियो को आप रेट भी कर सकते हैं, आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं कि आपको ये सेशन कैसा लगा, आपको कुछ सीखने को मिला तो वो सब आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अब नेक्स्ट लेक्चर किस पे लेना है या नेक्स्ट सेशन कौन सा रखना है तो ये हम डिस्कस कर लेते हैं थोड़ा सा। तो अभी एक था कि एक तो हमें पॉलिटी करना है और दूसरा मॉडर्न हिस्ट्री करना है, राइट। यही दो अभी टेलीग्राम चैनल पे भी मैंने पोल डाला था तो वहाँ से मेरे को यही रिव्यू आया कि पहले पॉलिटी स्टार्ट कर लेते हैं, राइट। पहले हम पॉलिटी कर लेते हैं क्योंकि पॉलिटी भी एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, वहाँ से दो से तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं पॉलिटी से भी, और पॉलिटी थोड़ा इंटरेस्टिंग है, एक अच्छा सब्जेक्ट है, तो पॉलिटी को पहले हम डिस्कस कर लेते हैं। मॉडर्न हिस्ट्री का हम क्या करेंगे कि मॉडर्न हिस्ट्री पहली बात तो बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है, सीजीएल के अगर सिलेबस का हिसाब से देखें तो बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है, राइट। तो मॉडर्न हिस्ट्री को क्या करेंगे, बीच बीच में यानी कि जैसे एक वीक में हम एक या दो सेशन मॉडर्न हिस्ट्री से कर लेंगे और बाकी हम जो अपना मेन जो चलाएंगे वो हम पॉलिटी चलाएंगे। पॉलिटी हम पहले क्या डिस्कस करेंगे, ऑब्वियसली हम किरण पब्लिकेशन से पीवाई के तो डिस्कस करेंगे, उस सीरीज को हम नहीं छोड़ेंगे, उस सीरीज को हम कंप्लीट करेंगे। और एक मैं आपको मेन बता दूं कि किरण पीवाईक्यू से मैं आपको क्या डिस्कस करने वाला हूँ। एक तो हिस्ट्री हम कंप्लीट डिस्कस करेंगे, उसके बाद पॉलिटी डिस्कस करेंगे, then हम बायोग्राफी डिस्कस सॉरी बायोलॉजी डिस्कस करेंगे, बायोलॉजी के बाद हम ज्योग्राफी डिस्कस करेंगे। तो ये चार सब्जेक्ट हम मेन कोर जो हैं वो अपने डिस्कस करेंगे किरण पीवाईक्यू में से। बाकी फिर अगर टाइम बचा सीजीएल से पहले तो बाकी जो चैप्टर्स हैं यानी कि फिजिक्स और केमिस्ट्री उनको भी हम डिस्कस कर लेंगे। अदरवाइज ये तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको तो डिस्कस करना ही करना है, यहाँ से क्वेश्चंस मेजरली बनते हैं, राइट।
सो नेक्स्ट लेक्चर हम रखेंगे अपना पॉलिटी के ऊपर। तो पॉलिटी हम नेक्स्ट लेक्चर नेक्स्ट सीरीज में हम पॉलिटी स्टार्ट करने वाले हैं। सो आप लोग प्रिपेयर है ना अपने पेन पेपर के साथ, नोट्स भी आपको प्रिपेयर करने हैं साइड बाय साइड। और इतना ही रखते हैं अपने आज के सेशन में। तो नोट्स और पीडीएफ के लिए आप हमारे वेबसाइट को चेकआउट कर सकते हैं edumo डॉट इन, और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लेना, क्योंकि जितना भी अपडेट आता है, जितने भी नोट्स वगैरह मिलने होते हैं आपको वहीं से मिलते हैं टेलीग्राम चैनल से, ठीक है। तो इतना ही रखते हैं आप आज का session. So thank you guys, thanks for watching this session. जय हिंद।